हलो दोस्तों शड़ी मूड में आपको श्वगत है बिहार पुलिस भरती 2020 आज हम इस वीडियो में ये बात करने वाले हैं कि CSBC एक एक्जाम कंड़क्ट कराने वाला है सोभिमान पुलिस भरती जो आया था सोभिमान पुलिस बटा लिए जो कि सिर्फ गर्ल्स के लिए था इस परिक्षा है यह अपका एक्जाम कंड़क्ट करा सकता है कि नहीं करा सकता है यह भी हम देखेंगे टिक यह सभी बात हैं इस वीडियो में करने वाले है तो वीडियो सुरू से लेकि अन तक जरूर देखिएगा चले वीडियो स्टार्ट करते हैं यह ओफिस्यल लोटिस है यहां पर देख सकते हैं कि कर्यारे जिला पदाधिकारी पश्मी चंपारण बेतिया द्वारा जारी किया गया है उपर आप पढ़िए गत्व ध्यान से ठीक मैं इसे जूम करकर आपको बता रहा हूं यह 24 आठ 2020 को लिखा गया है और जिला अच्छा पदिधिकारी द्वारा लिखा गया है और इसको अप्रोच किया गया था CSBC द्वारा वहां के जिला पदाधिकारी को बोला गया था कि इस डेट में आप सेंटर उपलब्द कराने की क्रिप्पा करें यहां पर देख सकते हैं कि कॉलेज पूरा यहां पर देखिए यह जो भी है इनके प्रिंसिपल क बना यह और पूरा डिटेल्स बताइए तो मैं यह विडियो बना रहा हूं यहां पर देख सकते कि जो डेट है आपको 248 2020 दिया हुआ है इसकी अभी रिशेंट दो दिन पहले ही है अभी यहां दिखें केंद्रिय चेन परसत सिपाही भरती यहां पर साब साब लिखा हुआ यहां पर 404 पर चेन भरती है तो अभिहारती की लिखित परिक्षा परिस्तावित थी चार दस 2020 मिसकी चार अक्टूबर को यह जिन रभी वार है एक पाली में अवेजन ही तो जिल्या कर्याले में परिक्षा केंद्री निरधारन के संब्ध में है ठीक तो इसमें क्या है कि एक ही पाली में यह इसलिए एक पाली में कंड़क्ट कराना है और यह सोशल डिस्टेंसिंग में रखते हुए भी एक्जाम कंड़क्ट कराया सकता है ऐसा यह अनुमान है यहां पर देखिए परसंग अधियक्ष्य केंद्रेचन परसत सिपाही भरते में अंकेत करना है कि परसंग दीन पत्र के द्वारा यह सुचित किया गया की केंद्रेचन परसत सिपाही भरती दो अनुमान सिपाही के 5454 पड़ पर 1 भरती है तो अभियार्थी की लिखित परिषा की प्रस्तावित थी दिन आंके यहां पर देखित चाहर अक्टूबर 2020 रभीवार को एक पाली में उजित होगी इस है तो सभी परिषा केंद रहता था संभव जीला मुख्याले के नगरिये परिषार्थी को परिषार्थी को परिषार्थी को कूल अनुमानित संख्या करोना संक्रमण के अलोक में जारी दिर्शा निर्देश और सोशल डिस्टेंसिंग के अलोक में दो परिषार्थी के बीच कम से कम दो गज की दूरी हो मिसकी एक और दो मिसकी दो लड़कों के बीच में कम से कम दो गज की दूरी हो ठीक बैठने के बवस्ता को ध्यान में रखते हुए तादा अनुसार परिषा के अंदर का चैन करने तो निर्देश प्राप्त है ठीक त निर्देश है कि दो परिस्थारी के बीच कम से कम दो गज की दूरी कम से कम यह बनाना है यहां पर देखे पानी और बेंच इतियादी की सुभधा के अधार पनिमलिकेत प्रपत्य में वांशित समती 24 घंटे के अंदर इस करयाले में उपलब दिकराना सुनिशित किया जाए ताकि जिला पदिदिकारी पश्यमी चंपारड बेतिया और केंद्रे चन परसित के बिहार पटना रक्षित परिक्षा केंद्र से समधी परतिवेदन भेजा जा सके यह 24 घंटे में बोला गया था कि उपलब दिकराने के लिए इस पर क्रिपा किया जा ठीक यह आपका पूर इस उसमें एक रूम में 24 लड़के ऐसे बवस्ता किया जाए उनके दो गच दूरी भी बने वैसे को चैन किया जाए और वहां पर ऐसे कंड़क्ट कराने के लिए हमारे पास जल्दी से जल्दी आप सुझाओ बेजो क्योंकि इसमें बहुत कम है और इसका एक्जाम कंड़क के लिए लोग कोशिस करेंगे ठीक अब यहां पर मैं आपको बता दूं कि यह आपका जो है यह वाला अफिसल नोटी से इसके बारे में बिग्यापन संख्या 01220 यह पहला अपका था इसमें जो था आपको लास्ट डेट यह चोबिस साथ दोहजर बीस था आपको अंतिनती लिए तो इसका जो एक्जम कंड़क्त कराना यह 24 अक्तूबर को प्रस्तावित है अब यह देखा जाए कि 27 अक्तूबर को हो पाता है कि नहीं हो पाता है अगर होगा तो एक महीना पहले नोटिस जारी कर दिया गया जाएगा अब ही टाइम है आपके पास सितंबर सुरुव अप्रोच कर रहा है सरकार से बोला करा जारी की पत्ना के घरदनी हो वाग में अब से जाब सबसे प्रोब्लम है कि यह जो व्क्रें बहतर नहीं है और जुलों का इस्तिती बहतर हो रहा है पूरे बिहार क gon希望 बहतर हो रहा है जो ग्राफ ऐसए games एता गरोणा का ऐसे जा रहता है में आपको आगे बताने वाला हूँ तो और होते जा रहा है ultrasound यह द्धेफाए कि लड़के तयार हो जाएं और लड़के अपना टिकर टुकर जोभी दूर से आना है जिसको वह करालें। ऐसे नहीं के परकाभास होगा इतना दिन पहले आपको पता चलेगा आगे देखते हैं इसा अब कोई संगावना नहीं यह एकशाम हो सकता है तो एक्जाम हो सकता है जो कि उसे भी यह नोटिस द्वारा पुस्ट बंड कर दिया गया था यह आप आप देख सकते हैं यह दोड था बरतमान में लगाएगा लोगडाउन के कारण तेश अगस्त को परस्तावित मुख परिक्षागले तित्थी तक अस्थागित की जाती है मैं आपको बार-बार यह बोल रहा था कि आपको सितंबर के इंतियार करना होगा यह कम से कम इतना दिन आपको इंतियार करना होगा इसके बाद ही यह जो भी जनकारी है वह आपको अफिस्यल जनकारी मिलने सुरू हो जाएगा क्योंकि ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि स अब ही होते जा रहे और भी वहां पर तो यह देखना है वह भी सितंबर में अनुमाल लगाया गया कि सितंबर में बाढ़ के बहतर हो जाए तो इस सितंबर ही फर्स्ट और सेकेंड विक आपको नियुनायक होगा कि आपकी एक्जाम कंड़क कराया जाता है ठीक उसी समय आपक अब इससे क्या सावित होता है यह दिन में यहां दो हजार तक मिलने लगे थे 15 अगस्त के बाद अब धिरे-धिरे क्या है कि आपको 2-3 दिन से गराफ नीचे आने लगा है और बहुत ज्यादा मात्रा में चेक भी हो रहा है तो यह अनुमान लगाया जा रहा है कि बिहार मे परिचालन सुरू हो चुका है आपको सोशल डिस्टेंसिंग रहते हुए बस अब ट्रेन का परिचालन सुरू हो जाना चाहिए तो यह केंद्र एलाउ करेगा और स्टेट अपना नियुने लेगा अगर ऐसा हो जा रहा है तो आपको यह एक्जाम कंड़क्ट कराना बहुत ह तो चिपा नहीं होगा ठीक तो यह नहीं उस था मैंने सोचा सभी को दे दूंकर बार बार लोग बोल रहे थे कि सर इस पर वीडियो बनाईए जो बेतिया वाला नोटिस था और जो दरोगा के लिए बार बार पूछ रहे है अब दरोगा मुख परिच्छा होगा तो यह भी